दोस्तों, बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं राजिक कुरैशी महाठग इस मामले में। जैसा कि आपको हमने बताया था कि एक अप्रैल तक माननीय कोर्ट ने पूछताछ के लिए पुलिस को समय दिया था, लेकिन अब जो चीजें सामने आ रही लगातार कुछ न कुछ नए खुलासे हो रहे हैं, जिसको देखते हुए कोर्ट ने राजिक कुरैशी को पूछताछ के लिए तीन अप्रैल तक न्यायिक हिरासत दिया है। क्राइम ब्रांच यूनिट फोर पूछताछ कर रही है, जिसमें एक बड़ी खबर यह है कि राजिक के जो एजेंट थे, जिसका जिक्र बार बार हम कर रहे थे, एजेंट दिलीप, एजेंट फहीम और उनके कुछ साथी, दो से तीन अन्य साथी जिसे मुंबई से क्राइम ब्रांच ने अरेस्ट किया था, उन्हें भी दिलीप, फहीम और उनके अन्य साथियों को माननीय कोर्ट ने एमसीआर करके उन्हें जेल भेज दिया है। यानी कि राजिक के एजेंट को जेल भेज दिया गया है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। दोस्तों, सूत्र बताते हैं कि राजिक के अकाउंट से लगभग डेढ़ करोड़ रुपए को फ्रीज कर दिया गया है। दूसरी तरफ 40 से 45 लाख रुपए कैश बरामद हुए हैं। इसको देखते हुए अब देखना यह है कि 3 अप्रैल तक राजिक और कितने नए राज खोलता है, एक बड़ा सवाल बना हुआ है। दोस्तों, राजिक से संबंधित अन्य जानकारी के लिए हमने क्राइम ब्रांच यूनिट फोर के वरिष्ठ अधिकारी से बातचीत की। आइए सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं।
अपने पास दो ऑफेंस रजिस्टर थे अभी तक, उस पर पीसीआर आज तक था और कल रात को एक और ऑफेंस नया रजिस्टर हो गया और दोबारा उनका पीसीआर बढ़ाया जाएगा और आगे की पूरी तकलीफ की जाएगी।
सर, लगभग अभी कुछ जो शिकायत लेकर आए हैं इसमें कुछ कितने लोगों ने लाए होंगे?
करीबन हमारे पास 57 लोगों ने शिकायत दर्ज की, उसका एक नया ऑफेंस सक्करदरा में रजिस्टर हो गया और सक्करदरा पुलिस उसका इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और सभी का पीसीआर लेके आगे की जांच हो जाएगी और आगे के आपको डिटेल दिए थी।
हर अपडेट बीसीएन हमेशा आप तक सबसे पहले लेकर आया है। अब इस मामले में एक नया खुलासा हो रहा है। उसका सबसे खास प्यादा, जिसका नाम अप्पू बताया जा रहा है, जिसका जिक्र हमने आपको पिछले एपिसोड में बीसीएन के माध्यम से किया था और एक पीड़ित से उसकी कहानी भी हमने आप तक सुनाया था अप्पू की, जिसने सैकड़ों लोगों को पप्पू बना दिया। सर, ये अप्पू का एक मामला आ रहा है, इस अभी अप्पू नाम का एक जो व्यक्ति है वो नया खुलासा हो रहा है, तो अप्पू अभी इस वक्त कहाँ है?
अप्पू अभी सक्करदरा के कस्टडी में।
तो क्राइम ब्रांच यूनिट फोर के इंचार्ज से हमने बातचीत की, जैसा कि आपने देखा, लेकिन इसमें अप्पू जो सैकड़ों लोगों को पप्पू बना गया, उस अप्पू का एक नया चैप्टर शुरू हो रहा है। इसमें एक नया नाम जुड़ गया है अप्पू का, जो अभी सक्करदरा पुलिस स्टेशन के हिरासत में। वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं वीर सिंह, INBCN news. टीन की शेड में रहने वाला, पाँच रुपए की पान खाने वाला, जिसने सैकड़ों लोगों को पप्पू बनाया, उस अप्पू पे अब निगाहें टिकी हुई है कि क्या अप्पू को भी जेल होगी, क्या अप्पू के अलावा अन्य भी कई लोग हैं जो इस खेल में, इस महाठग में शामिल है, क्या अप्पू के घर वाले भी इस खेल में शामिल है, एक बड़ा सवाल बना हुआ है। हालांकि अप्पू की जो न्यायिक हिरासत है, रिमांड है, उसे 5 अप्रैल तक बढ़ा दिया गया और 5 अप्रैल के बीच में अप्पू और कौन सी नई जानकारी देता है, एक बड़ा सवाल बना हुआ है जिसमें हमारी नज़र बनी हुई है। तो सवाल यह है कि क्या अप्पू को भी दिलीप और फहीम और अन्य साथियों जैसे जेल होने वाली है, क्या होने वाली है? हर खबर पे नज़र हम रखे हुए हैं, आप देखते रहिए। आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।